तो गाइस वेलकम बैक टू दे चैनल और आचुके हैं एक और नई वीडियो के साथ और यह है चैनल की सबसे पहली CLC अपलोड और इसमें हम लोग बात करेंगे एक्तम ही जबरदस धमाकेदार तूफानी वीडियो के उपर और एक वर्स्ट्राटेजी के उपर जो की हो की अगर आप टैनल टैन पर हैं या उससे नीचे हैं तो यार यह आपके लिए बेस्ट एट अल ड्रेगन अटैक अगर आप करते हो नहीं सामने वाले के बेस्की धजियां ही उड़ जाती है हालत खराव हो जाती है मैं आपको टैनल एट नाइन और टैन इन तीनो टैनल पर बता करते हो तो पांच रिप्लेज उनमें सा इक टाउनल एट का होगा और दो टाउनल नाइन और दो टाउनल टैन या कुछ ऐसा ही अब मुझे याद नी तो देखते हैं हम लोग कैसे यह आएगा और देखना भाई मलब बहुत ओपी स्रेटेजी है इससे अगर आप इसको फॉ पर लेक चल रहे है तो इसमें आप देख सकते हो भाई लगभग सभी थ्री स्टार अटैक हैं उपर के सिर्फ दो जो अटैक है वो टू स्टार ने और फस्ट पर वन स्टार अटैक हुए जरू थोड़ा सा यह नो बेस्ट ऑफ दी बेस्ट अटैक नहीं और यहां पर आप स जो भी नाम है उन पर अटैक है और महीं क्या ही ओपी मतलब कितना मस थी यहां पर शुरू किया यहां से उन्होंने पहले जो बेसिक स्टैटेजी रहती है इन अटैक की वह होगा कि पहले आप टारगेट करो अपने अपने अटिफेंस को जितने जादा अटिफेंस आप डा ऊसके बाद जो स्टैब पहले पहले पहला से पकर फोताइ ऐडिफेंस डाउन करना और ऑर सेकेंड स्टैब होता है कि जब ऐस everyone वह और फिर पर जो पाकोंचे चाहां से нетपर ब्रफंस डाउन यहांड्र नहीं उस जगह से अटाइक ऑगना उग होते हैं अगर चार air defenses है उनमें से आपने तीन air defenses डाउन कर दिये और एक बचा है तो आप उस side से attack करेंगे जहां पर air defense है अब यहां पर अगर आप देखो तो इसमें जो south side है उस पर air defense काफी जादा बाहर था तो अगर तीन air defenses down हो जाते हैं और अकेला बसता तो हम air defense के side से attack करते हैं तो वो तो यहां पर खेर possible नहीं हुआ air defenses मिसल सिर दू ही down हो और दू बाकी थे और एक eagle artillery भी थी तो हमारा main contention था कि पहले eagle artillery को down किया जाए क्योंकि अगर जादा हमने troops deploy कर दी जो इसकी limit होती है I don't exactly remember जो एक limit होती है eagle artillery की कि इतने आप deploy कर दो troops और उसके बाद अगर eagle artillery active हो जाती तो हमारे जो dragons थे वो कही ना कहीं काफी जादा damage pick up करते और value उतरी नहीं निकाल पाते जितनी हम expect करते हैं तो चले continue करते हैं attack को और देख सकते कि भाई इस eagle artillery को down करने कि कितनी जादा महना तो मशक्कत करने पड़ी दो dragons जो है वो शहीद होगे तो इसलिए पहला हमारा था क जो हमारे troops को काफी जादा damage कर सकते हैं उनको हम down करेंगे और उसमें आप देख सकते हो eagle artillery को down करने की हमारी कोशिश हो है वो काफी अच्छी चल रही है तो फटा फट से पूरा side का जो basis है उनको clear out किया जाएगा side की जो चीज़े हैं उनको हम पहले finish off करेंगे ताकि जो dragons वो फटा फट से अंदर आ सके directly और कहीं बाहर की तरफ खोना जाए और उसी के चलते हम आलके की जो strategy रहेगी उसको figure out करने की कोशिश करेंगे तो उसके बाद जब बाहर की चीज़े clear out हो जाती है तो थोड़ा से south side से target out करने की कोशिश करेंगे थोड़ा south hemisphere में आप देख सकते जो troops हैं उनको हमने deploy कर दिया है कि और damage जो है वो pick up की जा सके है clan castle troops को deploy कर दिया है वो clear out हो जाता है उसके बाद आप आप देखाऊगे कि जो eagle artillery है directly उनको target करने के लिए जो dragons है उनको भी भेज दिया गया है eagle artillery भी activate हो जोगे free spell का इस्तमाल करने ताकि वो फटा फट से उनको जो है damage now dragons है उनको damage now और फटा फट से हम उनको easily down कर जाए and there you go हो चुकिए eagle artillery down और air sweepers को भी down कर जाए multiple infernos है वो थोड़ा सा you know दिक्कत वाली बात रहती है इनमे बट multiple targets की उतनी जादा damage नहीं होती है इतनी single targets की होती है तो कहीं ना कहीं उनको तो easily down कर लिया बट जो single target inferno है ना भाई साब उसने लंका लगा दी हमारी और उसी के चलते आप देख सकते हो कि dragons जो है वो पूरे के पूरे जो single sight inferno के थे वो कहीं ना कहीं clear out हो चुक है बट जो दूसरे multiple target inferno के हैं वो फिर भी survive कर गयो damage हो है वो pick up कर ले 70% already हो चुक है थोड़ा सा इसको और refine अगर attack को ह कर पाते हैं अगर पता होदा कि यह हाल चाल रहेंगे तो कहीं ना कहीं हम और अच्छा second star भी pick कर सकते थे चलते second attack के ओपर जो कि मैंने खुझने किया है और आप यहाँ पर देख सकते हो कि directly हम target कर रहे हैं air defense को और यहाँ पर आप देख सकते हो कि start time almost 2 minute के आसपास है तो सिर्फ 2 minute में पूरा का पूरा town hall 10 जो base है almost maxed out है वो हम clear out कर जाएंगे पहले हमने सभी जो air defenses उनको down कर जाए सब्सक्राइट से फिर हम और you know king को लेकर आते हैं थोड़ा सा और चीज़े हैं थोड़ी extra damage इंफिक करने के लिए north side पर इसलिए मैंने चुना कि जो आप देख सकते हो कि आपका जो है क्या कहते हैं उनको clan castle troops वो निकालने थे तो उसी के कारण मैंने वहाँ पर king को deploy करना और उपर से जो हमारा air sweeper है वो भी काफी जादा damage दे गया तो अब बात करने थे कि कैसे आप इन dragons को deploy करेंगे अगर मैं यहाँ पर पहुश कून तो आप देख सकते हूं कि मेरे सभी जो dragons है वो काफी जादा फैले हुए है और reason यही रहते है कि अगर आप सभी dragons को condense out करते एक साथ रखते हैं तो कही ना कहीं उतनी जादा damage आप inflict नहीं कर पाएंगे उतनी फटा-फट damage आप पिक नहीं कर पाएंगे और उसी के चलते time fail होने की chances वो कही ना कहीं बढ़ जाते हैं तो इसलिए आप थोड़ा से dragons को spread out करना चाहोगे continue करते हैं और देख सकते हूं कि मै आपका inferno towers हैं वहीं पर टेसला farm मुझे उम्मीद थी कि town hall के आसपास ही कहीं पर हो सकता है तो वह भी वहीं पर था expose भी वहीं पर थी और in fact town hall भी वहीं पर था तो इसलिए आप जब second star मेरा था कि हम second star target करेंगे तो उसके कारण मैंने काफी ज्यादा चुट रहेंगे तो व वहीं मैंने उसी side से deploy किया उसी तरफ से deploy किया ताकि maximum amount of damage होए वह एक साथ inflict कर सके अगर मैं AK करके डालते तो काफी ज्यादा जल्दी यह सभी inferno's जो है वह damage दे देते यहाँ पर एक single inferno जद था उसके कारण मुझे सभी targets को एक साथ deploy करना पड़ता करना पड़ा अगर दोन और एक attack मैंने बीच में मिसके क्योंकि वह कहीं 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 तो इससे पहले मैं बता सबको शुबं को कि नहीं हम all dragon attack करते हैं एक अच्छा content मिल जागा उससे पहले ही उन्होंने कर दिया था queen walk तो इसके हम उस attack को स्किप करेंगा और यह जो attack दिख से तो य यह काफी ज़दा dragons मर चुके होते हैं और उसी के कारण मैं जो town hall, town hall कहा हूँ, clan castle के अंदर से troops निकलेंगे मैं उनको उतनी damage नहीं दे पाता और उनको शाय से finish भी नहीं कर पाता इससे मेरा contention था कि हम north side से attack करेंगे वापस ही तो कि जो हमारा clan castle है उसके अंदर से troops निकालन से और एक town hall, town hall को कहा हूँ, clan castle तो clan castle के अंदर से भी एक और निकलेंगा, तो साथ मैंने dragons hold कर रखेंगे तो उनको मैंने deploy के, अभी भी आप देखेंगे, उसे देखना था कि कितने dragons यहां पर लगेंगे, मैं minimum से minimum dragons तो है, वो spare करना चाहता था उस electro dragon को down करने के और जैसे ही वो चीज हो जाती है, मैं all dragons जो है, वो south side से deploy कर देता हूँ, ताकि maximum amount of damage वो कम टाइम में inflict हो सके, और time fail जो है वो ना होका है, और इसी कारणा आप तो, tesla palm भी आ चुगे, 50% के ऊपर हम damage जैसे ही कर देते हैं, सभी teslas बहार आ जाते हैं, there goes the queen, queen भी होगी, अभी थोड़े स air defenses जो है, वो थोड़े से चिंता जनक बात की, मुझे पता नहीं था कि air defense, air sweeper कितना ज्यादा समय लेंगी, क्योंकि air sweeper, जो power है ना भाई, बहुत ज़्याद है, I think 1.5 or 2 tiles distance जो है, वो push है, उसके उपर यार, 3 tiles का शाय distance है, तो, वो थोड़े सा मुझे घवरायट सी हो रही 40th level पर लेके जाना है, बहुत बड़ा एक चोकी में, 40th level तक क्वीन को upgrade करना, and there goes it, 3 star, एक और 3 star, तो चलते हैं, अगले attack के उपर, ये वाला attack किया है, मैंने मेरे अपने secondary account के साथ, और इसमें भी आप देखो कि पहले किया, हमने air defense down, और उसके, हो जा down, okay, और उसके बाद किया, हमने motor को down, बिलकुल, motor को down, मुझे भी नहीं पता क्यों गया तो, और ये ही वो mess up है, जो मैं बात कर रहा था, इसको cover कैसे करना है यार, ये मुझे समझ में यार था, मैंने बहुत सोचा तो, मैंने बोला, टाइम जा रहा है, फटा फट से king deploy करते हैं, देख थोड़ी सी बाहर की, जो वाल्स हैं, जो बाहर की चीज़े उनको down करेंगे, और इस attack में आप देखेंगे, मेरे जो king काफी ज down कर जाओंगा, तो बात की air defense को मैं handle out कर सकूँगा, तो वो कही न कहीं मेरी कोशिछ इसलिए मैंने queen के आगे king को डाला था कि king जो है, most of the damage ब्सॉप करेंगे, जैसे queen को थोड़ी सी damage होने लगी, मैंने पटा पट इसकी ability use कर था कि motor down हो जाए, cannons down हो जाए, और देख सकते हो क कि जिस side पर air defense मैं वहां से भी troops deploy कर रहा हूँ, वहां से भी कुछ dragons deploy कर रहा हूँ, reason यही था कि मैं उस air defense को down करना चाहता था, और वो directly होना possible कभी है, अगर आप उसी side से attack करो, मैंने अभी भी अपने दो dragon hold करके रखे हूँ, और तो मेरे काफी ज़्यादा dragons हो है, वो यह ख सकते हैं, मैंने वो उसी समय deploy किया, जब मुझे guarantee था कि हाँ भाई अब यह gold stories तोड़के सीधा उसको तोड़ने चले जाएगा, air defense को तोड़ने चले जाएगा, और वो मैंने deploy किया, और उसमें थोड़ी सी गलती होगी, वो मोठार के तरफ चला गया, बट कही ना कहीं पीछ सब all dragon attack को भी थोड़ा सा संभाल सकते हो, तो यह भी एक अच्छी strategy रहती है, तो वही मैंने कहा था, यहां पर 2x की speed में पटापट से इसको आगे करते ही कि यह तो थोड़ा सा base clearance है, तो यह भी एक अच्छी strategy रहती है, अगर आप use करना चाओ, इसमें जादा आपको मेहनत करनी, ज्यादा कुछ सोचना नहीं है, सिर्फ नॉर्मल अटेक्स कर दो, अंधर दू अटेक आप कर सकते हैं, और कापी असानी से लेके जा सकते हैं, और यह आज का last attack जो आप देखना चाओगी, star based जो base है, यह एक काफी सादे defensive layout वाला base है, इसमें अगर आप normal go wipe करो गया, तो कहीं ना कहीं, यह नो पूरी value नहीं निकल के आती, three star होना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, तो इस पर king Shubham ने किया है, and you can see, यहाँ पर poison का भी इस्तमाल किया गया है, और poison के साथ, पटा-पटस उनके dragon को down कर दिया गया, और king जो है, उनको as a bait use किया, और उसे के चल की कोशिश थी, कि किसी तरह से जो additional troops उनको down किया जा, और यहाँ पर एक और strategy आप इस पर देख सेथे हैं, कि clan castle के अंदर से hawk निकल के आते हैं, यहाँ पर है spell आ जाता है, ताकि फटा-पट से troops को down किया जा सके, troops नहीं, buildings को down किया जा सके, और air defense को फटा-पट से clear out किया ज हीद हो जाते हैं, तो इसलिए हमें, you know, hogs का इस्तमाल करना पड़ा था हूँ, और इसे के कारणा आज देख से क्योंकि तीनों air defense down हो चुकि हो, और अब सभी जो dragons उनका सिर्फ एक ही इरादा है, एक ही मकसद है, clear the base out, और यहाँ पर भी थोड़ा सा spell factory, अगर आप देखो timer के नीचे तो वो clear नहीं है, तो all dragon attack में कुछ खामिया जरूर है कि dragon के पार कुछ जरूरी चीज़े miss out कर जाते हैं, बट कहीं ना कहीं उनका पायदा भी है कि आपको जादा सोचना नहीं पड़ता है, एक attack करने से पहले आपको पता है कि सिर्फ air defenses को down करना है, उनके बाद आ कैसे भी attack कर सकते हैं, जब तक air defense down ही होता है, तब तक आपको सोचना है कि कैसे इसको carry forward करना है, और उसको थोड़ा सा करना थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है, उसको plan out करना मुश्किल हो जाता है, जब आपका हाथ इस attack पर बैठा नहीं हो, but as compared to other attacks like lalo, queen walk, hybrid, जो भी आप कह काफी heavy attacks, काफी जादा elixir चले जाते है, so it is not recommended for farming, अगर आप farming पर चाहेंगा, तो उसके उपर भी एक मैं अच्छी आपको strategy बता दूगा, अलग-अलग town halls के लिए, so अगर चाहो तो comments पर लिख सकते हो, कि farming के लिए भी आपको अच्छी strategy बताओ मैं, so bye bye guys, have a nice day, और अगर अच्छी लगी हो वीडियो तो please like कर देना, और comments में ज़रूर बता देना, अगली clash of clans की वीडियो किस topic पर वनाई जाए, so bye bye,